नमस्कार सभी किसान भाइयों, आज की इस विषय में बात करेंगे moong ki kheti के बारे में। किसान भाइयों, moong ki kheti करने के लिए आप लोगों को जो वैरायटी के विषय में हम बात करेंगे वो बहुत ही बढ़िया वैरायटी है। कम दिनों में आप लोगों को पककर तैयार हो जाएगी। किसान भाइयों, अच्छी पैदावार लेने के लिए आप लोगों को मूंग की अच्छी वैरायटी को चयन करना होगा। तो किसान भाइयों, आज जो मैं मूंग की वैरायटी के विषय में बात करना चाह रहे हैं वो आप लोग वीडियो के अंत में बने रहें और इसकी खासियत के विषय में भी बात करेंगे। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल घंटी ज़रूर दबा लें ताकि हर रोज़ हमारी वीडियो आप लोगों को मिलती रहे। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात कर लेंगे आज मूंग की वैरायटी के विषय में जो बात कर रहे हैं उसकी खासियत के विषय में। किसान भाइयों, ये जो है मूंग की वैरायटी, ये किसान भाइयों आप लोग खरीफ और जायद दोनों ही मौसमों में आप लोग इसकी खेती कर सकते हैं। ये किसान भाइयों मात्र पैंसठ से सत्तर दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। कम दिनों में ये पककर तैयार हो जाती है। जो इसमें फलियां लगती हैं वो गुच्छे तरीके से लगती हैं। आप लोग कटाई करने में बहुत ही आसानी तरीके से आप लोग कटाई इसकी कर सकते हैं। और किसान भाइयों, इसको कंबाइन के द्वारा भी कटाई कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी ये इसकी जो हाइट है वो लंबी होती है, पौधा छोटा नहीं होता है। और किसान भाइयों, प्रत्येक फलियों में कई दाने आप लोगों को मिलेंगे जिससे कि पैदावार आप लोगों को बढ़िया मिलेंगी। इसकी मात्र सिंचाई की बात करें किसान भाइयों तो आप लोगों को दो से तीन ही सिंचाई में ये जो हमारी फसल है मूंग की हो आती है। और इसमें जो गर्मी की सहनशील क्षमता जो है बहुत ही अधिक होती है, जिससे कि मई जून में हमारी जो गर्मी पड़ती है वो बहुत तेज़ी से पड़ती है, जिससे कि हमारे पौधे पर ज़्यादा प्रभाव नहीं होता है। और किसान भाइयों, इसमें बहुत से फंगस और कीटनाशक का प्रकोप आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा। तो किसान भाई, वो मूंग की जो वैरायटी है उसका नाम है इप्सा कंपनी की बंसी मूंग गोल्ड। ये किसान भाइयों बहुत ही बढ़िया आपकी जो मूंग की वैरायटी है वो बहुत ही अच्छी है क्योंकि इसी साल इसको लॉन्च किया गया है, बहुत ही ज़्यादा पैदावार देने वाली है। ये किसान भाई आप लोग गर्मी में moong ki kheti करना चाहते हैं तो इसी आप लोग किस्म का चयन करें, बहुत ही बढ़िया आप लोगों को उत्पादन मिलेगा ताकि आप लोग बहुत ही अच्छी तरीके से। तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। अगर हमारी जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।